हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अनीता और Sai cooking में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं सेंटर फिलिंग chocolate में नए तीन फ्लेवर, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर्स हैं, जैसे कि ब्लैक करंट, पाइनएप्पल और coffee फ्लेवर। तो चलिए chocolate बनाना अब स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने 100 ग्राम वाइट कंपाउंड लिया है। इसकी जगह पे आप डार्क कंपाउंड या फिर milk कंपाउंड भी ले सकते हैं। इसको अब हमें चॉप कर कर लेना है। हम chocolate double boiler method use कर कर मेल्ट करने वाले हैं। जब भी हम डबल बॉयलर मेथड यूज़ करते हैं तो हमें कंपाउंड को चॉप कर कर ही लेना है। अगर आप माइक्रोवेव में मेल्ट करने वाले हैं तो ये chocolate के ब्लॉक्स ऐसे ही रखें तो भी चलेंगे। जो चॉप किया हुआ chocolate है मैंने एक हीट रेजिस्टेंस बाउल में रखा है। आप जब भी कांच का बाउल यूज़ करो तो हीट रेजिस्टेंस बाउल ही यूज़ करना है, नहीं तो ये हीट की वजह से टूट सकता है सादा बाउल, या फिर आप स्टील का बर्तन भी यूज़ कर सकते हैं। तो गैस पर मैंने एक पतीले में पानी रखा है, उसको उबाल लिया है और पतीला हमेशा आधे से कम ही भरना है। और ऊपर वाला जो बाउल है chocolate का वो हमें नीचे वाले पतीले से बड़ा ही लेना है और हमें chocolate को मेल्ट करना है। अगर हमारा पानी ज़्यादा गर्म हो गया हो तो गैस की फ्लेम हम बंद कर सकते हैं। इतना ही ध्यान रखना है, नीचे वाले पतीले में से पानी या फिर उसकी भाप है वो हमारे chocolate के अंदर ना आए, नहीं तो हमारा chocolate टाइट हो सकता है। टाइट हो गया तो वो मेल्ट नहीं होगा। तो आप देख सकते हैं हमारा chocolate अब अच्छी तरह से मेल्ट हो गया है। इसमें बिल्कुल लम्स नहीं है। अगर आपके chocolate में कुछ लम्स हो थोड़ी देर ऐसे मिक्स करना है। मैंने गैस की फ्लेम पहले ही बंद कर दी है। उतनी ही हीट में ये अच्छे से मेल्ट हो गया, हो जाएगा। तो हमारा chocolate अब पूरी तरह से मेल्ट हो गया है। मैंने नीचे उतार दिया है। इस तरह से हमें मिक्स कर कर इसको थोड़ा सा ठंडा करना है। क्या होता है, इस तरह से हमने chocolate को ठंडा किया तो इसको बहुत बढ़िया शाइनिंग भी आती है और इसको बाद में स्वेटिंग भी नहीं होती। इस तरह के मोल्ड्स आते हैं मार्केट में आजकल, ये सेंटर फीलिंग chocolate के मोल्ड्स होते हैं। तो यहाँ पर अब हमें chocolate फील करना है। ये वाला इसका ढक्कन होता है और इस साइड से हमें अनमोल्ड करने के बाद वो सेंटर वाली जो फीलिंग बनाई है वो फील करनी है। तो ये आपको लोकल मार्केट में मिल जाएगा। ये मैंने लोकल मार्केट में ही लिया है, अमेज़ोन पे अवेलेबल नहीं है। अगर मुझे कभी लिंक मिल जाए तो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी इसकी लिंक। तो आप लोकल मार्केट में चेक कर सकते हैं, जहाँ पे केक का सामान मिलता है वहाँ पे ट्राई कर सकते हैं, ज़रूर मिलेगा। तो इसके अंदर अब हमें chocolate फील करना है। अगर आपको ये मोल्ड्स नहीं मिले तो आप जो रेगुलर वाले हमारे मोल्ड्स आते हैं उसमें भी ये वाले Chocolates बना सकते हैं।
पूरा मोल्ड मैंने भर दिया है। इसको अब हमें 10 मिनट के लिए फ्रीज़ में सेट करने के लिए रखना है। और उसी के साथ मैंने milk कंपाउंड के भी ये Chocolates बनाए हैं। तो आप milk कंपाउंड ले सकते हैं या फिर डार्क कंपाउंड। तो यहाँ पर मैंने milk कंपाउंड लिया है जो हम coffee वाले chocolate बनाने वाले हैं। तो milk कंपाउंड के साथ उसका कॉम्बिनेशन बहुत बढ़िया जाता है। तो अगर हम coffee chocolate के साथ डार्क कंपाउंड लें तो दोनों कड़वा लगता है, इसलिए जब हम coffee chocolate बनाते हैं तो milk कंपाउंड के साथ ही उसका कॉम्बिनेशन अच्छा जाएगा। या फिर आप वाइट कंपाउंड के साथ भी इसको बना सकते हैं। इसको मैंने अनमोल्ड कर लिया है। अब जो इसके अंदर की फीलिंग है वो बनाने वाले हैं। सबसे पहला फ्लेवर है पाइनएप्पल फ्लेवर। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने एक टेबल स्पून Pineapple crush लिया है। तो ये आपको कहीं पे भी मिल जाएगा आजकल इजीली मिल जाता है। तो ये हमें एक टेबल स्पून लेना है, एक से डेढ़ टेबल स्पून आप ले सकते हैं। इसी में अब हमें एक टेबल स्पून milk powder लेनी है और इसी में अब हमें थोड़े से चॉप किए हुए kaju डालने हैं या फिर आप अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। थोड़े से रोस्ट कर कर डालने हैं। जब भी हम chocolate में ड्राई फ्रूट्स डालते हैं उनको हमेशा रोस्ट कर कर ही डालना है और इसको अब हमें अच्छे से मिक्स करना है। अगर आपको crush थोड़ा सा कम लगे तो थोड़ा सा और ऐड कर सकते हैं, सेंटर में ही फीलिंग करने वाले हैं तो कम ज़्यादा होगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो crush का फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है। आपको टेस्ट किस तरह से पसंद है, ज़्यादा पसंद हो तो थोड़ा ज़्यादा डाल सकते हैं, crush का फ्लेवर पसंद ना हो तो कम कर सकते हैं। उसको थोड़ा सा कलरफुल बनाने बनाने के लिए यहाँ पे मैंने इसमें थोड़ा सा येलो कलर डाला है। आप कलर स्किप भी कर सकते हैं, आप अगर आप घर के लिए बना रहे हो तो विदाउट कलर भी बना सकते हैं। तो बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है, आप ज़रूर बनाइए। अब हमारा नेक्स्ट फ्लेवर है black currant centre filling chocolate. उसके लिए यहाँ पे मैंने एक टेबल स्पून milk powder ली है। ये बहुत ही नया और खाने में बहुत बढ़िया फ्लेवर है। तो इसमें अब हमें एक से डेढ़ table spoon black currant crush डालना है। तो ये फ्लेवर तो आपको पक्का बनाना ही चाहिए, बहुत बढ़िया लगता है। तो इसको अच्छे से मिक्स करना है। अगर आपको crush थोड़ा सा कम लगे तो आप थोड़ा सा और ऐड कर सकते हैं, ज़्यादा फ्लेवर पसंद हो तो ही ऐड कीजिए। अगर आपको थोड़ा सा कम फ्लेवर पसंद हो तो इक्वल क्वांटिटी लेनी लेनी है, जितना हमने milk powder लिया है उतना ही crush लेना है। मुझे थोड़ा सा ज़्यादा फ्लेवर पसंद है और थोड़ा सा ज़्यादा crush डाला तो भी इसका फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है। तो मैं इसमें थोड़ा सा और crush ऐड कर रही हूँ।
और इसको अब हमें अच्छे से मिक्स करना है और इसको थोड़ा सा अच्छा कलर देने के लिए इसमें मैंने थोड़ा सा पर्पल कलर डाला है। बहुत कम क्वांटिटी में कलर डालना है इसमें हमें सिर्फ आधा ही ड्रॉप डालना है। इससे क्या होता है आ, हमारे chocolate से उसको बहुत बढ़िया कलर आता है। ये कलर ज़्यादा डाला तो हमारा जो chocolate है वो थोड़ा सा सेंटर की फीलिंग है वो कड़वी हो सकती है, इसलिए बहुत कम क्वांटिटी में डालना है। अगर नहीं डाला तो भी चलेगा। अब हमारा नेक्स्ट फ्लेवर है वो है coffee फ्लेवर के chocolate. तो उसके लिए यहाँ पे मैंने एक टेबल स्पून milk powder ली है और इसी में अब हमें आधा टेबल स्पून पाउडर sugar डालनी है और आधा टीस्पून हमें coffee पाउडर डालनी है। आप किसी भी ब्रांड की coffee पाउडर ले सकते हैं। और इसी में अब हमें एक टीस्पून दूध डालना है। तो अगर आपका दूध थोड़ा सा ज़्यादा हो गया हो तो इसमें आप थोड़ा सा milk powder डाल के इसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट कर सकते हैं। तो इसको अब हमें अच्छे से मिक्स करना है। ये भी फ्लेवर बहुत बढ़िया लगता है, जिनको coffee पसंद है उनके लिए तो बहुत बढ़िया और बहुत अच्छा फ्लेवर है। हमारी जो सेंटर की तीनों फीलिंग है वो बनकर तैयार है। उसको अब हमें इसमें फील करना है, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, नहीं तो अब जब हम इसकी लीड बंद कर देते हैं तो वो सेंटर वाली फीलिंग बाहर आ सकती है। तो जितना इसमें बैठेगा उतना ही डालिए। थोड़ा सा टैप कर कर लेना है ताकि वो इवनली स्प्रेड हो और बहुत ज़्यादा ना हो। तो ये chocolate दिखने में भी बहुत बढ़िया लगते हैं और खाने में भी उतने ही बढ़िया लगते हैं। इस राखी पे आप ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत पसंद आएंगे। और ये ब्लैक करंट वाले तो आप ज़रूर ही ट्राई कीजिए, बहुत बढ़िया, मेरे फेवरेट है। तो तीनों फ्लेवर एक से बढ़कर एक है, आप तीनों ट्राई कर सकते हैं। इससे पहले भी हमने सेंटर फीलिंग का वीडियो बनाया था, उसको आपने बहुत प्यार दिया, इसलिए इस बार मैंने हिंदी में बनाया। बहुत लोगों को वो समझ में नहीं आ रहा था। तो इसका लीड कैसे बंद करना है, तो उसको हमें थोड़ा सा मेल्ट किया हुआ chocolate लगाना है। जो मेल्ट किया हुआ chocolate है वो ग्लू का काम करेगा। तो इसके ऊपर इस तरह से लगाना है और हमारा परफेक्ट chocolate बनकर तैयार है। अगर आपको तुरंत खाना है तो आप ऐसे ही खा सकते हैं, और अगर आपको बनाकर रखना है तो इसको पैक कर कर फॉइल पेपर में रैप कर कर आपको स्टोर करना है। एयर टाइट डिब्बे में आपको स्टोर करना है। आप ये रूम टेम्परेचर पर दो से तीन दिन तक रख सकते हैं। उससे ज़्यादा टाइम के लिए आपको रखना है तो इसको आपको फ्रीज़ में रखना है। सेंटर में हमने दूध crush डाला है तो ज़्यादा दिन तक आप रूम टेम्परेचर पर इसको स्टोर नहीं कर सकते हैं, इसलिए आपको फ्रीज़ में ही स्टोर करना है।